बिखार के मुख्यमंत्रे नितिश कुमार जिनोंने केंदर में बीजेपी के नेत्रत वाली सरकार के खिलाफ विपक्षी ताकतों को एकजूट करने का जिम्मलिया है सोंबार को कॉलकता में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बैनर जिससे मुलाकात करेंगे ये बेठक कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष मलिका अर्जुन खडगे और पूरो सांसत राहूल गांदी से मिलने के लिए दिल्ली की उनकी यात्रा के बाद होगी इस बेठक को अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाओं से पहले मा गडबंदन की नीयू रखने की दिशा में एक बड़ा कदम माना जा रहा है बता दे कि बीते दिनों ही बेठक के बाद पत्तकारों से बात करते वे कॉंग्रेस नेता रहूल गांदी ने कहा कि यह विपक्षी एकता और वेचारिक लड़ाई के लिए एक एतिहासिक कदम है रहूल गादी जिनोंने मलिका अरजुन खड़ गे और जेडी यू और आजेडी नेताओं के साथ अपनी एक तस्विर पोस्ट की ने कहा कि वो एक साथ खड़े हैं भारत के लिए एक साथ लड़ेंगे गोरतलबे की मोख्यमंतरी ममता वेनर जीवी 2024 के चुनाओं से पहले अन्य दलों के साथ तालमेल बिठाने में कोई कसर नहीं छोड़ रही उन्होंने पिछले महिने कोलकता में अपने आवास पर समाजवारी पार्टी के प्रमुक अखिले श्यादों से मुलाकात की थी साथ ही वे लगातार विपक्षी एकता की बात कर रही है इसी के साथ बने रहे ही राजटर्मा टीवी के साथ कहने बार